Welcome back everyone, welcome to civil services study. Practice set number ये 3028 है, सीरीज यूपीपीएससी पीसीएस के लिए चल रही है। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम करंट अफेयर्स के प्रश्नों पर। 15 प्रश्न है इसमें इंपॉर्टेंट, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हाल ही में समाचारों में रहा साल्ट टाइफून क्या है? एक नवंबर 2024 को बंगाल की खाड़ी में आने वाला चक्रवाती तूफान, या इकतीस अक्टूबर 2024 को अरब सागर में आया एक चक्रवाती तूफान, या चीन के हैकर ग्रुप को माइक्रोसॉफ्ट की ओर से दिया गया नाम, या गुजरात के कच्छ क्षेत्र में उठने वाली नमक की धुंध। चीन का कोई हैकर ग्रुप, ठीक है, जिसको साल्ट टाइफून नाम दिया है माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट कहाँ की है? यूएसए की। तो इसका आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर बी है। चीन का हैकर ग्रुप है जिसको यह नाम दिया है माइक्रोसॉफ्ट ने, साल्ट टाइफून, बी है इसका आंसर। देखिए साल्ट टाइफून के बारे में जानें तो साल्ट टाइफून न्यूज़ में है। माइक्रोसॉफ्ट साइबर सुरक्षा विशेषज्ञ द्वारा चीनी समूह को दिया गया नाम है, जिसके ऊपर प्रमुख प्रणालियों को हैक करने के लिए परिष्कृत तकनीकों का उपयोग करने का संदेह है। जिसके ऊपर मतलब किसके ऊपर? साल्ट टाइफून के ऊपर, और चाइना का ये। यह नाम माइक्रोसॉफ्ट के हैकिंग समूह को मौसम के प्रकारों के आधार पर देने की प्रणाली पर आधारित है। इसके तहत चीन में स्थित हैकर्स के लिए टाइफून, ईरान के हैकर्स को सेंडस्टॉर्म, रूस द्वारा किए गए हैक ऑपरेशन को विलजर्ड नाम दिया जाता है। देखिए इस मामले में जो साल्ट है, साल्ट पद का उपयोग हैकिंग प्रकार को दर्शाने के लिए किया जाता है। विशेषज्ञों की माने तो कॉरपोरेट डेटा, धन या अन्य रहस्यों को चुराने का प्रयास करने वाले अन्य हैकिंग समूहों के विपरीत ये जो साल्ट टाइफून है मुख्य रूप से प्रति खुफिया लक्ष्यों पर केंद्रित है, ठीक है, यानी काउंटर इंटेलिजेंस चोरी करता है ये। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। हाल ही में चर्चा में रही हसदेव नदी के बारे में कौन सा कथन गलत है? यह छत्तीसगढ़ की सबसे प्रदूषित नदियों में से एक है। इस नदी पर अमृत धारा जलप्रपात है। यह छत्तीसगढ़ राज्य में बहने वाली महानदी की एक प्रमुख सहायक नदी है। इनमें से कोई नहीं। देखिए हसदेव नदी के संदर्भ में तीनों के तीनों कथन सही है। ये गलत पूछ रहा तो गलत तो कोई है ही नहीं, तो आंसर क्या लगाएँगे इसका? डी। हसदेव नदी की बात करें तो यह छत्तीसगढ़ राज्य में बहने वाली महानदी की एक प्रमुख सहायक नदी है, जो कोरिया, छत्तीसगढ़ के कोरिया जिले के कैमूर पहाड़ियों से निकलकर कोरबा और जांजगीर चंपा जिले में बहती हुई सिलाडीह के पास महानदी में मिल जाती है। इसकी कुल लंबाई एक सौ छिहत्तर किलोमीटर है। इसकी सहायक नदियों की बात करें तो तान, झींग, उतेंग, गंज और चोरनई है। इस नदी पर अमृत अमृत धारा जलप्रपात है जो छत्तीसगढ़ के कोरिया जिले में। यह छत्तीसगढ़ की सबसे प्रदूषित नदियों में से एक है, जिसका कारण क्या है? इसके किनारे पर बसे कोरबा और चंपा जैसे प्रमुख औद्योगिक नगर।
क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। एक जिला एक उत्पाद के रूप में मान्यता प्राप्त सोहराई पेंटिंग का संबंध किस राज्य से है? न्यूज़ में सोहराई पेंटिंग, सोहराई पेंटिंग है झारखंड की, ठीक है। और हाल ही में पेंटिंग भारत के प्रधानमंत्री ने रूस के व्लादिमीर पुतिन को दी है कजान घोषणा के समय। देखिए चर्चा में क्यों है ये? हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कजान में आयोजित ब्रिक्स शिखर सम्मेलन के दौरान रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को झारखंड की सोहराई पेंटिंग भेंट की। सोहराई पेंटिंग के बारे में जानें तो झारखंड के हजारीबाग जिले की सोहराई पेंटिंग इस क्षेत्र की स्वदेशी कलात्मक परंपराओं का एक सुंदर प्रतिनिधित्व है। सोहराई पेंटिंग को एक जिला एक उत्पाद के रूप में मान्यता प्राप्त है और इस पेंटिंग को भौगोलिक संकेतक यानी ज्योग्राफिकल इंडिकेशन या जीआई टैग भी मिल चुका है। इस पेंटिंग को बनाने में प्राकृतिक रंगों का उपयोग किया जाता है। इसमें कलाकार प्रायः जटिल डिजाइन वाले डिजाइन बनाने के लिए टहनियों, चावल के भूसे या उंगलियों से बने ब्रश का प्रयोग करते हैं। यूपीएससी सिविल सेवा यहाँ से उठाती है प्रश्नों को स्टेटमेंट बनाने के लिए, ठीक है। बाकी स्टेट पीसीएस में सीधा सीधा पूछ लिया जाएगा किस राज्य की है। देखिए इस पेंटिंग में पशु पक्षी और प्रकृति का चित्रण आदिवासी संस्कृति में कृषि जीवन शैली और वन्य जीवन के प्रति श्रद्धा को प्रतिबिंबित करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। दल बदल कानून को भारतीय संविधान में कब अंतर्स्थापित किया गया था? दल बदल कानून को किया गया था उन्नीस सौ पचासी में। ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर, 1985। इंपॉर्टेंट है दल बदल, बहुत प्रश्न बने, ठीक है। करंट से इसको कैसे रिलेट करेंगे अभी? देखिए महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और मौजूदा मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के बीच राजनीतिक विवाद की सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया है कि दल बदल विरोधी कानून तब भी लागू होता है जब कोई गुट किसी पार्टी से अलग हो जाता है, ठीक है, इसलिए न्यूज़ में है ये। दल बदल कानून की बात करें तो वर्ष उन्नीस सौ पचासी में बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में दसवीं अनुसूची जोड़ी गई और इस सूची में दल बदल कानून को भी अंतर्स्थापित किया गया। यह कानून संसद तथा राज्य के विधानमंडल दोनों निकायों पर लागू होता है और इस कानून के माध्यम से यह प्रावधान किया गया है कि दल बदल के संबंध में किसी सदस्य की योग्यता का निर्धारण सदन के पीठासीन अधिकारी द्वारा किया जाएगा और इस बारे में उसका निर्णय अंतिम होगा। ये लाइन इंपॉर्टेंट है। हाल ही में नौवां आयुर्वेद दिवस कब मनाया गया? नौवां राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस कब मनाया गया? धनतेरस के दिन मनाया गया है, उनतीस अक्टूबर को भी है इसका आंसर। देखिए नौवां आयुर्वेद दिवस उनतीस अक्टूबर को मनाया गया। राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस धन्वंतरी जयंती के अवसर पर मनाया जाता है। यह धनतेरस का दिन होता है और इस दिवस की वर्ष 2024 की थीम को देखें तो वैश्विक स्वास्थ्य के लिए आयुर्वेद नवाचार, ठीक है, वैश्विक स्वास्थ्य के लिए आयुर्वेद नवाचार। वर्ष 2016 में आयुष मंत्रालय ने इस दिवस को मनाने की घोषणा की थी।
तो थीम याद रखिएगा, वैश्विक स्वास्थ्य के लिए आयुर्वेदिक नवाचार, आयुर्वेद नवाचार और उनतीस अक्टूबर को मनाया गया। इन सभी टेस्ट की फुल टेस्ट पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। अट्ठाईस अक्टूबर 2024 को राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण यानी एनडीएमए का बीसवां स्थापना दिवस मनाया गया। आपको बताना है कि राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का अध्यक्ष कौन होता है? गृह मंत्री, वित्त मंत्री, प्रधानमंत्री या केंद्रीय पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्री? इसका आंसर वित्त मंत्री नहीं है, इसका आंसर गृह मंत्री भी नहीं है, या तो बी है या डी है। इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी, प्रधानमंत्री। 28 अक्टूबर 2024 को राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का बीसवां स्थापना दिवस मनाया गया। इस वर्ष के स्थापना दिवस का विषय क्या है? व्यवहार परिवर्तन के लिए जागरूकता के माध्यम से आपदा जोखिम को कर, कम करने के लिए समुदायों को सशक्त बनाना। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के बारे में जानें तो भारत के प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण भारत में आपदा प्रबंधन के लिए शीर्ष निकाय है। स्थापना हुई थी 2005 में। इसकी स्थापना आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत की गई थी। गृह मंत्रालय के तहत काम करता है और राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के पाँच प्रमुख प्रभाग हैं। ठीक है, अंडर है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के, लेकिन अध्यक्ष कौन है? प्रधानमंत्री। पाँच इसके प्रभागों को देखें तो नीति एवं योजना प्रभाग है, ठीक है, प्रशमन प्रभाग है, प्रचालन प्रभाग है, संचार तथा सूचना प्रौद्योगिकी प्रभाग है, प्रशासन और वित्त प्रभाग है। रेलवे सुरक्षा बल के शहीदों को सम्मानित करने के लिए डिजिटल मेमोरियल ऑफ वेलोर का शुभारंभ किसने किया है? बीएसएफ ने, सीआरपीएफ ने, बीआरओ ने, रेलवे सुरक्षा बल ने। रेलवे सुरक्षा बलों बल के शहीदों को सम्मानित करना है। और यह है क्या डिजिटल मेमोरियल ऑफ वेलोर? ये एक वेबसाइट है, ठीक है, तो रेलवे सुरक्षा बल ने ही इसका शुभारंभ किया है। सी है इसका आंसर। देखिए, हाल ही में रेलवे सुरक्षा बल द्वारा वीर शहीदों के सम्मान में डिजिटल मेमोरियल ऑफ वेलोर का शुभारंभ किया गया। डिजिटल मेमोरियल ऑफ वेलोर है क्या? यह रेलवे सुरक्षा बल के शहीदों को सम्मानित करने के लिए एक वेबसाइट है। इस वेबसाइट पर किसी शहीद की तस्वीर को पुष्पमाला और मोमबत्ती से डिजिटल रूप से सजा सकते हैं और इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर नागरिक शहीदों को अपनी श्रद्धांजलि दे सकते हैं। इस वेबसाइट पर पिछले साल शहीद हुए रेलवे सुरक्षा बल के चौदह शहीदों की तस्वीरें, उनका नाम और उनकी रैंक दी गई है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। इमर्जिंग एशिया कप 2024 का खिताब किस टीम ने जीता? Men's T twenty emerging team Asia cup Oman में हुआ 2024 में और ये जीता अफगानिस्तान ने। ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर।
देखिए, अफगानिस्तान पुरुष क्रिकेट टीम ने श्रीलंका की क्रिकेट टीम को हराकर इमर्जिंग एशिया कप 2024 जीता और यह इमर्जिंग एशिया का छठा संस्करण था। कहाँ आयोजित हुआ? ओमान में। इसमें भारत ने श्रीलंका इसमें भारत, श्रीलंका, बांग्लादेश, संयुक्त अरब अमीरात, ओमान, हांगकांग, पाकिस्तान और अफगानिस्तान की टीमों ने भाग लिया। जीता कौन? अफगानिस्तान। उपविजेता कौन है? श्रीलंका। इमर्जिंग एशिया कप का आयोजन जो है वो एशियन क्रिकेट काउंसिल द्वारा किया जाता है। पहला इमर्जिंग एशिया कप हुआ था वर्ष 2013 में सिंगापुर में और भारत ने जीता था वो। और चौबीस का किसने जीता है? अफगानिस्तान ने। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हाल ही में वैश्विक पारिस्थितिकी तंत्र एटलस कहाँ लॉन्च किया गया? कोप सिक्सटीन में लॉन्च किया गया है। कोप सिक्सटीन कहाँ हुआ? कोलंबिया में। देखिए, संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता सम्मेलन यानी सीबीडी के लिए पार्टियों का 2024 का संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता सम्मेलन कोप सिक्सटीन इंग्लिश में कॉन्फ्रेंस ऑन पार्टीज एक सम्मेलन था जो 21 अक्टूबर से 1 नवंबर 2024 तक कैली कोलंबिया में आयोजित किया गया। तो कैली कोलंबिया का नाम याद रखिएगा। 22 अक्टूबर 2024 को जैव विविधता पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन 16 वे कोप 16 में वैश्विक पारिस्थितिक तंत्र एटलस लॉन्च किया गया। यह वैश्विक पारिस्थितिक प्रणालियों के मानचित्रण एवं निगरानी पर ध्यान केंद्रित करने वाला अपनी तरह का पहला उपकरण है यह एटलस। उद्देश्य क्या है इसका? पृथ्वी पर जीवन के लिए महत्वपूर्ण प्राकृतिक प्रणालियों को समझने और उनकी सुरक्षा करने के हमारे तरीके में बदलाव लाना। तो कोप सिक्सटीन हुआ कहाँ है? कैली कोलंबिया में। एक चीज़ ये इंपॉर्टेंट है और एक एटलस लॉन्च किया गया इसमें। डिसलेक्सिया क्या है? एक चक्रवाती तूफान, एक मेलवेयर, एक रैंसमवेयर या सामान्य शिक्षण विकार जो सीखने की अक्षमता है। इसके ऊपर एक पिक्चर भी बनी है, 2007 में आई थी वो, आमिर खान मुख्य भूमिका में। पिक्चर का नाम था तारे ज़मीं पर। तो एक सामान्य शिक्षण विकार है जो सीखने की अक्षमता है। ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर। देखिए, डिसलेक्सिया एक सामान्य शिक्षण विकार है जो सीखने की अक्षमता है। यह विकार मानव मस्तिष्क को लिखित भाषा को समझने और प्रकट करने में बाधा उत्पन्न करता है और इससे पीड़ित लोगों को पढ़ने और संबंधित कौशल प्रकट करने में परेशानी होती है। डिसलेक्सिया दिवस प्रत्येक वर्ष 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। तारे ज़मीं पर जो 2007 में आई थी फिल्म, इसी डिसलेक्सिया पर बनी है। इंपॉर्टेंट प्रश्न, हाल ही में पहली बार कृत्रिम गर्भाधान के माध्यम से ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का जन्म कहाँ हुआ? और ये उपलब्धि भारत ने हासिल की है विश्व में। ठीक है, कृत्रिम गर्भाधान के द्वारा ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का जन्म हुआ राजस्थान में। ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो कि क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, गंभीर रूप से संकटग्रस्त है आईयूसीएन की रेड लिस्ट में। तो हाल ही में पहली बार कृत्रिम गर्भाधान के माध्यम से ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का जन्म हुआ राजस्थान के जैसलमेर में सुदासरी प्रजनन केंद्र में। और भारत इस पद्धति के माध्यम से ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का सफलतापूर्वक प्रजनन करने वाला दुनिया का पहला देश है। राजस्थान का राज्य पक्षी है ये ग्रेट इंडियन बस्टर्ड और स्थानीय रूप से इसको गोंडावन भी कहा जाता है।
इसे घास के मैदानों में चरागाहों पारिस्थितिक तंत्र के स्वास्थ्य संकेतक के रूप में जाना जाता है। यह भारत में गंभीर रूप से संकटग्रस्त पक्षी है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। पूरे पश्चिमी भारत में ग्यारह राज्यों के साथ साथ पाकिस्तान के कुछ क्षेत्रों में पाए जाते हैं। Great Indian bustard Rajasthan, Gujarat के रेगिस्तानी क्षेत्रों में पाया जाता है। इसके अतिरिक्त अल्प मात्रा में महाराष्ट्र में, कर्नाटक में, आंध्र प्रदेश आदि राज्यों में भी पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर बारह है, सिम्बेक्स अभ्यास किन दो देशों के बीच आयोजित किया जाता है? सिम्बेक्स सिम्बेक्स सिम्बेक्स, भारत और सिंगापुर। ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर। देखिए, सिंगापुर और भारत का समुद्री द्विपक्षीय अभ्यास सिम्बेक्स तेईस अक्टूबर को शुरू हुआ और यह इस द्विपक्षीय अभ्यास का इकतीसवां संस्करण है। इसका आयोजन आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम में किया जा रहा है। इस अभ्यास का दोनों देशों की नौसेनाओं के बीच मैत्री संबंधों को बढ़ावा देना है इस अभ्यास का उद्देश्य। देखिए, यह जो अभ्यास है वो तेईस अक्टूबर से उनतीस अक्टूबर 2024 तक दो चरणों में आयोजित किया गया, बंदरगाह चरण और समुद्री चरण। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। भारत में पशुधन गणना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? भारत में पशुधन गणना प्रारंभ हो गई है। पहली पशुधन गणना 1919 में हुई थी। प्रत्येक पाँच वर्षों में की जाती है क्या पशुधन जनगणना या गणना? हाल ही में इक्कीसवीं पशुधन गणना की शुरुआत हो गई है। इक्कीसवीं हुई है बीसवीं हुई है? देखिए, इक्कीसवीं ही हुई है, बीसवीं दो हज़ार उन्नीस में हुई थी। प्रत्येक पाँच वर्ष में होती है पशुधन गणना, पहली 1919 में हुई थी। सारे के सारे करेक्ट हैं। डी है इसका आंसर वन टू थ्री। तो इक्कीसवीं पशुधन गणना है ये, इक्कीसवीं पशुधन गणना की शुरुआत हो गई है। नई दिल्ली में केंद्रीय मत्स्य पशुपालन और डेयरी मंत्री राजीव रंजन ने इसकी शुरुआत की। पशुधन गण जनगणना पहली बार मोबाइल ऐप से होगी, ठीक है। और इसका फ़ायदा यह होगा कि सिर्फ चार महीनों में पूरी कर ली जाएगी ये, और इसमें पहली बार छुट्टा जानवर जैसे कि गाय और कुत्तों को भी शामिल किया जा रहा है। पशुधन गणना नीति निर्माण और पशुओं में बीमारियों को सीमित करने में प्रमुख भूमिका निभाएगी। पहली पशुधन गणना वर्ष 1919 में हुई थी और प्रत्येक पाँच वर्षों में एक पशुधन गणना की जाती है। वर्ष 2019 में बीसवीं पशुधन गणना आयोजित की गई थी। तो तीनों के तीनों स्टेटमेंट वहाँ पर करेक्ट हैं। डी है इसका आंसर। पंद्रह प्रश्न है इसमें नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। हाल ही में भारत निर्वाचन आयोग ने किस देश के चुनाव आयोग के साथ एक समझौता पर हस्ताक्षर किए हैं? किस देश के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? उज्बेकिस्तान के साथ भारत के निर्वाचन आयोग ने। डी है इसका आंसर।
देखिए, हाल ही में भारत निर्वाचन आयोग ने उज्बेकिस्तान चुनाव आयोग के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए। यह जो समझौता है वो लोकतंत्रों के पारस्परिक लाभ के लिए दोनों चुनाव प्रबंध निकायों के बीच बातचीत और मजबूत एवं गहन बनाएगा, बातचीत को मजबूत और गहन बनाएगा। यह समझौता मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार की ताशकंद यात्रा के दौरान हुआ। राजीव कुमार आगामी चुनावों के लिए अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक के रूप में वहां गए थे और उज्बेकिस्तान में 27 अक्टूबर 2024 को चुनाव हुए। उज्बेकिस्तान के बारे में थोड़ा सा और जानें तो उज्बेकिस्तान मध्य एशिया में स्थित एक देश है। यह सोवियत संघ के विघटन के बाद स्वतंत्र राष्ट्र बना था। लैंडलॉक्ड कंट्री है। इसकी सीमाएं तजिकिस्तान, अफगानिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, कजाकिस्तान और किर्गिस्तान से लगती हैं। राजधानी इसकी ताशकंद है और मुद्रा इसकी सोम है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, अंतिम प्रश्न है, अभ्यास वज्र प्रहार 2024 का पंद्रहवां संस्करण कहाँ आयोजित किया जा रहा है? गुजरात के कच्छ में, इडाहो यूएसए, पोखरण राजस्थान या उमरोई मेघालय। अभ्यास वज्र प्रहार 2024 का पंद्रहवां संस्करण आयोजित किया जा रहा है Idaho USA, option number A. देखिए, अभ्यास वज्र प्रहार 2024 का पंद्रहवां संस्करण भारतीय सेना और अमेरिकी सेना विशेष बलों के बीच एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है जो 2 से 22 नवंबर 2024 तक Archer Combat Training Centre Idaho USA में आयोजित होने वाला है। तो इडाहो यूएसए का नाम याद रखिएगा। अभ्यास वज्र प्रहार का पंद्रहवां संस्करण 2024। तो पंद्रह प्रश्न थे करंट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट, इनकी प्रैक्टिस एक से दो बार कर लीजिएगा। फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं आप ये नंबर इस पर व्हाट्सअप करके। Civil Services Study चैनल को सब्सक्राइब रखिए। धन्यवाद।